फांसी से जुड़ी हर कहानी डरावनी ही नहीं है, कुछ कहानियां दिलचस्प भी हैं। Indira Gandhi के हत्यारे Satwant Singh की कहानी कुछ ऐसी ही है।
Satwant Singh की फांसी से कुछ दिन पहले सुरिंदर कौर नाम की एक लड़की उससे शादी करने की जिद करने लगी। जब उसे इजाजत नहीं मिली तो उसने Satwant Singh के पिता की देखरेख में गुरुद्वारे में शादी कर ली। Satwant Singh की फोटो को ही दूल्हा मान लिया गया। जब Satwant Singh से इस बारे में पूछा गया तो उसने कहा कि सुरिंदर बहुत बहादुर लड़की है, मेरा भविष्य जानकर भी उसने शादी करने की हिम्मत दिखाई है।
Satwant Singh बहुत कट्टर विचारों वाला था। वो कहता था उसका फैसला रब करेगा, लेकिन सजाए मौत से पहले आखिरी वक्त में वो मानसिक तौर पर परेशान हो गया था, जबकि उसके साथ कहर सिंह का परिवार लगातार माफी के लिए याचिकाएं लगा रहा था। तिहाड़ में दोनों हत्यारे अक्सर घर से आया खाना बड़े चाव से खाते थे। छह जनवरी उन्नीस सौ नवासी को Satwant Singh और कहर सिंह को तिहाड़ में फांसी दे दी गई थी। सजाए मौत से कुछ दिनों पहले Satwant Singh का पिता त्रिलोक सिंह कभी कभी अपने बेटे के लिए जेल में खाना ले आता था, लेकिन एक बार चेकिंग के दौरान सतवंत के पिता के पास से अफीम मिली।
जेल प्रशासन इस हरकत से हक्का बक्का रह गया। वो तो Satwant Singh के पिता के खिलाफ एफ I R दर्ज करने जा रहा था, लेकिन वो रहम की भीख मांगने लगा। उसने कहा गलती से अफीम उसकी जेब में रह गई थी, उसे माफ कर दिया जाए। बाद में बात आई गई हो गई।
इस घटना के बाद Indira Gandhi के हत्यारों के लिए जब भी घर से खाना आता तो जेल के गार्ड कड़ी चेकिंग करके आगे भेजते थे। कश्मीर के अलगाववादी नेता Maqbool Bhat को ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ चौरासी को फांसी दी गई थी। Maqbool Bhat को पढ़ने का शौक था। वो अपनी बैरक में शांत रहता था और कुछ न कुछ पढ़ता रहता था। धार्मिक किताबों से लेकर अंग्रेजी के उपन्यास तक पढ़ा करता था। Maqbool Bhat की फांसी के बाद तिहाड़ में कई तरह की अफवाहें फैली रहती थीं।
किसी कैदी ने कहा कि उसने सपने में Maqbool Bhat को देखा, तो किसी संतरी ने बोला कि Fansi Kothi के बाहर उसे Maqbool Bhat ने थप्पड़ मारा है। फांसी घर के पास ही Maqbool Bhat की कब्र है। जिन जेल अधिकारियों को Maqbool Bhat के कब्र का पता है वो उसे देखने से बचते हैं।
तिहाड़ में Maqbool Bhat की फांसी के बाद कई बार यह अफवाह फैल जाती थी कि Fansi Kothi से तरह तरह की आवाजें आती हैं। कई लोगों ने मृतक Maqbool Bhat को देखने का दावा तक कर दिया। एक बार Fansi Kothi के पास एक कैदी की संदिग्ध मौत हो गई थी। अफवाह फैल गई कि कैदी की हत्या Maqbool Bhat ने की है, जो Fansi Kothi के पास भटकता रहता है। सजाए मौत के बाद Maqbool Bhat को Fansi Kothi के पास ही दफन कर दिया गया था। उसके बगल में ही तीस साल बाद अफजल गुरु को दफन किया गया। Maqbool Bhat की किताबें आज भी तिहाड़ के जेल नंबर तीन में बनी लाइब्रेरी में रखी हुई हैं।
भारत में फांसी हमेशा सुबह ही दी जाती है। जेल मैन्युअल में दर्ज है कि फांसी सुबह जल्दी दी जाए। इसके पीछे बहुत से वजह बताई जाती है। जेल में बाकी।